दोस्तों, हमने जीवन में दो तरीके के लोग देखे हैं, एक तो गरीब और अमीर। गरीब कितनी भी मेहनत करे, कुछ भी करे, गरीबी में ही रहते हैं, सालों साल उनका पूरा जीवन गुजर जाता है। और वहीं दूसरी तरफ अमीर लोग दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करते जाते हैं। जी हाँ, एक एक रात, एक एक घंटे, एक एक सेकंड, एक एक पल में वो करोड़ों के मालिक बनते जाते हैं। ये कैसे होता है, ये शायद आप लोगों को पता नहीं है, पर ये राज लेकर मैं आज आपके सामने आई हूँ, जो आपको करोड़पति बना सकता है, जो आपको रंक से राजा बना सकता है, गरीब से अमीर बना सकता है। जी हाँ, अमीर लोग मेहनत के साथ साथ मंत्र और उपायों में भी विश्वास रखते हैं। जी हाँ, वे हमेशा सिद्ध ज्योतिष, सिद्ध बाबाओं के पास ही जाते हैं जो उन्हें अच्छी सलाह दे सकते हैं। और गरीब लोग हमेशा गरीबी में ही पड़े रहते हैं, क्योंकि वे अक्सर जादू टोना, साधु, तांत्रिक इन लोगों में फंस जाते हैं जो उन्हें विश्वास दिलाते हैं कि कुछ हजारों रुपए खर्च कीजिए, हम आपकी मनोकामनाएं पूर्ण कर देंगे, हम आपके लिए पूजा कर देंगे, vashikaran कर देंगे, आपको पैसे वाला बना देंगे। पर ऐसा नहीं होता है। ये सारी प्रक्रियाएं बहुत बड़ी होती हैं, बहुत लंबी प्रोसेस होती है। इन सबको करने के लिए सिद्ध पुरुष या सिद्ध ज्योतिष ही चाहिए, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, पर सिद्ध ज्योतिष ही चाहिए। vashikaran एक बहुत पुरानी साध्विक प्रक्रिया है जो हर कोई इंसान नहीं कर सकता है, और हम और कॉमन लोग तो वहां तक पहुंच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, पर इनका असर बहुत असरदार होता है। जी हाँ, आप जो चाहते हैं वो आपको मिल सकता है। अमीर लोग मेहनत के साथ साथ बहुत सारे यज्ञ करवाते हैं, बहुत सारी पाठ पूजाएं करवाते हैं, बहुत सारे हवन करवाते हैं, बहुत सारे मंदिरों में जाके पूजाएं करते हैं, मंत्रोच्चारण करते हैं। अपने धन को दिन ब दिन बढ़ाने के लिए वो बहुत सारे उपाय करते हैं, जैसे उनके पास कुबेर का खजाना हो। जी हाँ, ये उपाय उन लोगों को बहुत ज़्यादा अमीर बना देता है। उनके पास कोई प्रॉब्लम्स आती ही नहीं है, लक्ष्मी हमेशा उनके पास रहती है, घर में बरकत होती है, बिजनेस, मकान, दुकान, ये सब दिन दूने रात चौगनी तरक्की करते रहते हैं। एक से उनके 10 बंगले बन जाते हैं, मकान बढ़ते रहते हैं, बिजनेस बढ़ता रहता है, परिवार में बहुत सारा धन आ जाता है, जिनसे किसी भी चीज़ की कमी नहीं रहती है।
इंसान तो सब ही है, पर कोई राजा के जैसा जी रहा है और कोई भिखारी के जैसा। तो राजा के जैसा जीवन अगर आपको चाहिए तो मैं आपके लिए एक अचूक उपाय लेकर आई हूँ। जी हाँ, वो उपाय हम करेंगे कौड़ियों से। कौड़ियों को धन भी कहा जाता है। पुराने जमाने में कौड़ियों से ही कुछ चीजें खरीदी जाती थी। जिस तरीके से आज हम पैसे रुपए देकर कुछ भी खरीदते हैं और कुछ भी आदान प्रदान होता है बिजनेस में, किसी भी चीज में, पुराने जमाने में कौड़ियां यूज की जाती थी। जी हाँ, इन कौड़ियों में लक्ष्मी का वास होता था और अभी भी है। सिर्फ फर्क इतना है, ये आजकल मार्केट में नहीं चलती है, पर इसके जरिए आप अपने घर में बरकत ला सकते हैं। मैं आपको अब वो उपाय बताने वाली हूँ जिससे आपको कुबेर का खजाना मिल जाएगा। उपाय बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल है। आपको चाहिए 7 कौड़ियां, आपको चाहिए 7 कौड़ियां। इन 7 कौड़ियों से आप अपनी किस्मत बदल सकते हैं। लक्ष्मी जी आपका पीछा ही नहीं छोड़ेंगी। आप जहां जहां जाएंगे पैसा आपके पीछे पीछे भागेगा। जी हाँ, ये उपाय करके तो देखिए, आपको पता चल जाएगा कि ये उपाय कितना असरदार है, कैसे लोग करोड़पति बन रहे हैं रातों रात इस उपाय के जरिए। आप भी ये उपाय कीजिए और इस बात का फायदा उठाइए। तो आपको चाहिए 7 कौड़ियां। आप इन 7 कौड़ियों को एक साफ सुथरे लाल कपड़े के ऊपर रख दीजिए। उसके बाद आपको इसे फोल्ड करना है ताकि ये कौड़ियां इस कपड़े में से गिरे नहीं। अच्छे से फोल्ड कीजिए ताकि ये बिल्कुल नहीं गिरे, इस तरीके से। फिर उसके बाद आपको इस पर मौली बांधनी है 7 बार ऐसे। अरे बाप रे, इस तरीके से आपको इसे फोल्ड करना है, इस तरीके से आपको इसे रखना है। अब मैं आपको बताती हूँ आपको आगे क्या करना है। उसके बाद आपको इसे अपने हाथ में लेना है और हमारा एक बहुत ही पावरफुल मंत्र है जो कुबेर का खजाना है, जिससे आपके पीछे लक्ष्मी जी आएगी, जिससे आपके पास लक्ष्मी माता हमेशा रहेंगी, जिसको करने से आपके पास कभी भी पैसों की कोई कमी नहीं होगी। जी हाँ, पैसों की बारिश ही होंगी। वो मंत्र आप इस पर 21 बार कीजिए। इसे हाथ में रखकर 21 बार मंत्र उच्चारण कीजिए। जी हाँ, सिर्फ मंत्र उच्चारण करने के बाद आपके पास पैसों की बारिश होने लगेंगी। आप इसे जहां पर आप पैसे रखते हैं, गहने रखते हैं, जहां पर आप कीमती सामान रखते हैं, कोई भी तिजोरी में आप इसे रख सकती है।
ये उसमें आपकी बरकत देगा, ये उस तिजोरी में बरकत लाएगा, ये उस घर में बरकत लाएगा। इससे आपके सारे दुख दूर हो जाएंगे, दरिद्रता घर से चली जाएंगी, दरिद्रता, बुरी नज़र, सब कुछ चला जाएगा। ये इतना पावरफुल और असरदार मंत्र है। आप इसे कीजिए और अपने जीवन में, अपने पैसों में बरकत लाइए। बहुत ज़रूरी है। हम जितनी मेहनत करते हैं उससे ज़्यादा तो हमारे खर्चे हो जाते हैं। इस मंत्र के ज़रिए लक्ष्मी आपके पास टिकी रहेगी, आपका पैसा बढ़ता जाएगा, आपके पास ही रहेगा, कहीं ज़्यादा आपका पैसा बढ़ता जाएगा, आपके पास ही रहेगा और आपको करोड़पति बना देगा। रातों रात आपको फर्क महसूस होगा। आप ये उपाय कीजिए और हमें बताइए कि आपका रिजल्ट कैसा रहा। हमें बहुत सारे कॉल आते हैं। हमारी ज्योतिषाचार्य जी, उनका ये नंबर है, आप उन्हें कॉल कीजिए और आप उनसे अपना मंत्र ले सकते हैं, जो मंत्र आपको 21 बार इन कौड़ियों पर करना है। अपना मंत्र इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि राशियाँ अलग-अलग होती है, जन्म तिथि अलग-अलग होती है, तो मंत्र भी अलग-अलग होते हैं। उन मंत्रों को आप अपने जीवन में लाइए और करोड़पति अरबपति बन जाइए। बहुत सरल से उपाय हैं, बहुत सिंपल से सॉल्यूशन है। आप इनको ज़रूर कीजिए और अपनी ज़िंदगी को बदलिए, गरीबी में से निकलिए, दरिद्रता में से निकलिए, क्योंकि गरीबी अकेली एक समस्या नहीं है, गरीबी अपने साथ 100 समस्याएं और ले आती है। दरिद्रता, कलेश, मनमुटाव, ये सारी चीज़ें गरीबी में से ही पैदा होती है। तो क्यों ना गरीबी के दलदल से निकलकर अमीर बना जाए। बहुत ही सरल है। ये उपाय कीजिए और अपनी जिंदगी को राजा जैसा बनाइए। इसी मंगल कामना के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ। जय माता दी।